आज हम बनाने जा रहे हैं कढ़ाई पनीर यह बहुती डिलीशियस ठावा स्टाइल रेस्पी है कढ़ाई पनीर बनाने के लिए हम कढ़ाई में तेल डालेंगे इसके बाद इसमें हम प्यास डालेंगे और उसे तलेंगे अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शियर और लाइक करना ना भूले जब प्यास इस तरह से तल जाएं और इस तरह के कलर में दिखें तो आप इससे निकाल लें इसी तरह हम शिमला मिर्च को भी तल लेंगे जब ये कुछ इस तरह का हो जाएं तब इससे आप निकाल लें इसके बाद हम उस तेल में एक चमच जीरा डालेंगे इसके बाद हम इसमें दो इलाइची और चार लॉंग डालेंगे इनके बाद हम इसमें प्यास डालेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हलका सा गोल्डन फ्राइ कर लेंगे इसके बाद इसमें हम अद्रक और लसन का पेस्ट डालेंगे दो चमच इसके बाद यहाँ पर हम काजू और मगज का पेस्ट डालेंगे इसे मिक्स कर ले और इसे थोड़ा सा पकने दे यह बहुती डिलीशियस टेस्पी है तो आप इसे घर पे जरूर प्राइ करें इसके बाद इसमें हम कश्मीरी लाल मिस्ट पाउडर डालेंगे और इसे mix कर देंगे और इसे थोड़ा सा पकने देंगे जब यह हलका पक जाए इसमें हम एक छोड़ा कटोरी टमैटो प्यूरी डालेंगे उसे भी mix करके पकने देंगे उसके बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे आदी छोड़ी चमच हल्दी डालेंगे और इसे भी mix करके पकने देंगे इसके बाद इसमें हम दो छोड़ी चमच धनिया पाउडर डालेंगे और एक छोड़ी चमच प्लैक पेपर पाउडर डालेंगे इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे और पकने देंगे यसे हम धकन की मदद से धक देंगे जिसे अची तरह से पक जाए करीब हमें राउने हमें 2 से 3 मिनिट इसे पकाना है इसके बाद हम धकन हटा लेंगे यह यह ची तरह से पक चुक्र meditation को उसके बाद इसमें हम मलाई डालेंगे इसे हम मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें हम हरी मिर्ची डालेंग, कुछ इस तरह से कटी हुई इसे हम 2-3 मिनिट तक पका लेंगे ये देखें, 2-3 मिनिट तक हमने पका लिया है इसे अब इसमें हम करीबन आधा लीटर दूड डालेंगे और इसे साथ साथ में हम इसे मिक्स भी करते जाएंगे ये देखें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है ये इसे अच्छी तरह से चला के मिक्स करें इसके बाद इसे भी धब कर तीन मिनट के लिए पका लें ये देखें अब एक तवे में हम कसूरी मेति लेंगे अब हम धकन हटाएंगे हल्का सा मिक्स कर लेंगे सबी चीजों को उसके बाद हम अपनी हातों की मदद से कसूरी मेती को हल्का सा क्रश करकर अपनी कढ़ाई पनीर में डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह बहुती टेस्टी ढावा स्टाइल रेस्पी है इसके बाद हम इसमें अपनी शिम्ला मिर्श डालेंगे और प्यास डालेंगे जो हमने तला था और इसे भी मिक्स कर ले इसके बाद इसमें हम पनीरी डालेंगे और इसे मिक्स कर लिए इसके बाद ये कुछ इस तरह की दिखेंगी इसके बाद इसमें हम एक चमच गरम मसाला डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लें इसके बाद हम इसमें आधी छोटी चमच शक्कर डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे टेस्ट और अच्छा आता है इसे हम ढग देंगे जिसे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और अच्छी तरह से पक जाए जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए ये देखिए ये अच्छी तरह से पक चुका है तो हमारी कड़ाई पनीर बनकर तयार है आप इसे जरूर करें हमारे चनल को सब्सक्राइब बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले धन्यवाद